दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का MGV study point YouTube channel में। तो दोस्तों मिक्स क्वेश्चन सीरीज लेकर के उपस्थित है और आज की हमारी सीरीज है ये कंप्यूटर की, और कंप्यूटर के एमसीक्यू टाइप के टोटल 25 क्वेश्चन है। वैसे तो इससे पहले हमारी सीरीज तीन अपलोड हो चुकी है, तो ये कंप्यूटर की फोर नंबर सीरीज है और ये है कंप्यूटर की फोर नंबर सीरीज। तो आज हम यूपीपीसीएल और जेएमआरसी एग्जाम बेस्ड कंप्यूटर के क्वेश्चन की बात करेंगे और आज का जो हमारा मेन टॉपिक है वो Libre Office के बारे में है। तो जो Libre Office है, as it is M S Office, Libre Office है वो एम एस ऑफिस की तरह ही है। Libre Office डॉक्यूमेंट फाउंडेशन द्वारा विकसित किया गया है और ये एक ऑफिस साइट है जो कि कार्यालय यूज के लिए बनाए गए हैं कि एक कार्यालय में इसको उपयोग किया जा सकता है। 2010 में ओपन ऑफिस से ये उत्पन्न व्युत्पन्न किया गया था और इसकी शुरुआत 25 जनवरी 2011 को हुई थी। Libre Office जो कि ये एक संपादक एवं क्रोम एक्सटेंशन है जो कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, दस्तावेज, एक्सेल, स्प्रेडशीट और पावर पॉइंट स्लाइड आदि देखने की अनुमति प्रदान करता है। तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, लाइक शेयर करते रहें। अभी तक अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और जिन्होंने सब्सक्राइब कर लिया उनको थैंक्स, आगे फॉरवर्ड करें फ्रेंड्स को। तो चलिए इसी के साथ में बात कर लेते हैं क्वेश्चन फर्स्ट की। तो हमारे भी यहाँ पे जीके, हिंदी, इंग्लिश और कंप्यूटर जो यूपीपीसीएल एग्जाम और जेएमआरसी एग्जाम दोनों based question mix question series upload होती है एक एक करके डेली, तो आप जरूर इसको देखें। तो बात कर लेते हैं अब हम क्वेश्चन फर्स्ट की। क्वेश्चन फर्स्ट में निम्न में से कौन सा file extension of open office writer से संबंधित नहीं है? तो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा इनसे संबंधित नहीं है जो कि file extension office open office writer से जो संबंधित नहीं है वो हमारा ऑप्शन बी है डॉट सी एस वी, ये संबंधित नहीं है। बाकी dot T X T, dot S X W, dot D O C, ये तीनों file extension open office writer से संबंधित है। तो चलते हैं, बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सेकंड।
क्वेश्चन जो सेकंड है, इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि Libre office में वर्ड प्रोसेसिंग क्या है। तो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि जो Libre office है उसमें वर्ड प्रोसेसिंग क्या है। तो हमारा आंसर डी राइटर है। राइटर जो कि एक Libre office का वर्ड प्रोसेसर है, ऑप्शन हमारा डी है। अब हम चलते हैं, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो आगे हमारे
और बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है थ्री। क्वेश्चन थ्री में Libre office में स्प्रेडशीट क्या है? तो आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि जो Libre office है उसमें स्प्रेडशीट क्या है या स्प्रेडशीट क्या कहलाती है। तो यहाँ पे हमारा आंसर है option C, C A L C. Libre Office में स्प्रेडशीट को सी ए एल सी कहा जाता है। और चलते हैं चलते हैं बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फोर। क्वेश्चन फोर में Libre Office C A L C में अधिकतम कितनी वर्कशीट होती है? तो यहाँ पे वर्कशीट की बात कर रहे हैं कि कितनी होती है अधिकतम, सबसे ज़्यादा हाईएस्ट कितनी वर्कशीट हो सकती है Libre Office C A L C में। तो यहाँ पे कि हाईएस्ट कितनी सीट हो सकती है वर्कशीट, तो यहाँ पे हमारा आंसर है ऑप्शन सी दस हज़ार। Libre Office C A L C में अधिकतम दस हज़ार वर्कशीट हो सकती है। और करते हैं अगले क्वेश्चन की बात। तो इससे पहले वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें।
क्वेश्चन फाइव में Libre office में पावर पॉइंट को किस नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि जो Libre office है उसमें हम पावर पॉइंट को किस नाम से जानते हैं। तो यहाँ पे हमारा आंसर होगा option B Impress. Libre Office में पावर पॉइंट इम्प्रेस कहलाता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन बी सही है। चलते हैं, बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सिक्स। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर है सिक्स कि Libre office सॉफ्टवेयर चला सकते हैं। तो Libre office सॉफ्टवेयर कहाँ पे चला सकते हैं? यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी है, लिनक्स, विंडोज और मैक सिस्टम पर चला सकते हैं। तो ऑप्शन डी हमारा आंसर है कि Libre Office software Linux, Windows और मैक सिस्टम पर चलाया जा सकता है। और चलते हैं इसी के साथ में अगले क्वेश्चन की ओर। आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सेवन। क्वेश्चन सेवन में आपसे पूछा जा रहा है कि साइकिल केस क्या है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में साइकिल केस क्या है, तो cycle case option D all of above.
अपर केस है, लोअर केस है, सेंटेंस केस है, तीनों प्रकार के साइकिल केस है। जो ऑप्शन हमारा डी है ऑल ऑफ अबव, अबव ऊपर वाले तीनों, अपर केस, लोअर केस और सेंटेंस केस, ये तीनों ही साइकिल केस कहलाते हैं। तो चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है एट, और क्वेश्चन एट में आपसे पूछा जा रहा है कि Libre Office C A L C के सेल के अंदर एक नई लाइन या पैराग्राफ बनाने के लिए कंट्रोल के साथ कौन सी कुंजी का इस्तेमाल किया जाता है। कि Libra Cantt C A L C के अंदर जब हम एक नई लाइन या एक पैराग्राफ उसमें और बनाना चाहते हैं तो कंट्रोल के साथ हम कौन सी की को प्रेस करें या कौन सी की दबाए जिससे हमारे पास वो एंटर की जा सकती है। तो यहाँ पे हमारा आंसर बी सी है एंटर, कि हम कंट्रोल प्लस एंटर दबाए तो इसके साथ में हमारे ये जो एक नई लाइन या पैराग्राफ और डाल सकते हैं। तो चलते हैं, बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है नाइन, और क्वेश्चन नाइन में कि Libre Office Writer status bar में निम्न में से कौन सा प्रदर्शित नहीं होता है। तो आपसे पूछा जा रहा है कि इसमें जो प्रदर्शित नहीं होता है कि Libre office राइटर जो स्टेटस में कौन सा प्रदर्शित नहीं होता है, तो यहाँ पे ऑप्शन डी कंप्यूटर का नाम, कंप्यूटर का नाम है वो स्टेटस में प्रदर्शित नहीं होता है। चलते हैं इसी के साथ में अगले क्वेश्चन की ओर। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है टेन। क्वेश्चन टेन में Libre office राइटर में डिफ़ॉल्ट फॉन्ट साइज होता है। Libre office राइटर है उसमें डिफ़ॉल्ट फॉन्ट साइज क्या होता है, तो यहाँ पे हमारा आंसर बी की बारह, जो ट्वेल्व नंबर है ये Libre office राइटर में डिफ़ॉल्ट फॉन्ट साइज में होता है कि ऑटोमेटिक डिफ़ॉल्ट में बारह ही रहेगा, कि अगर आप इसमें जैसे सेट नहीं करोगे तो ये डिफ़ॉल्ट ट्वेल्व ही करेगा। चलते हैं, बात करते हैं आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है इलेवन, और क्वेश्चन इलेवन में Libre office को बंद करने के लिए किस कुंजी का प्रयोग करते हैं, कौन सी की प्रेस करनी पड़ती है कि जब हम Libre office को बंद करना चाहते हैं, तो यहाँ पे हमारे आंसर है control plus W, option A कंट्रोल प्लस डब्ल्यू को प्रेस करने से Libre office बंद हो जाता है। और चलते हैं बढ़ते हैं, वीडियो को लाइक शेयर करते रहें। अब हम क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करें तो हमारा क्वेश्चन ट्वेल्व कि Libre office राइटर में पेज ब्रेक डालने के लिए कीबोर्ड संयोजन क्या है, यानी किस की को प्रेस किया जाए तो हम Libre office राइटर में पेज ब्रेक कर सकते हैं या उसमें और डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी है control plus enter. Control plus enter के माध्यम से हम पेज ब्रेक डाल सकते हैं और ये Libre office राइटर का जो की प्रेस करनी होती है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करें, फ्रेंड्स को फॉरवर्ड करें। अब हम बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है थर्टीन। क्वेश्चन थर्टीन में Libre office में अधिकतम फॉन्ट साइज कितना होता है? तो यहाँ पे थर्टीन में हम बात करें कि जो Libre office है उसमें फॉन्ट का सबसे फॉन्ट का सबसे हाईएस्ट जो है वो अधिकतम फॉन्ट साइज कितना है? तो यहाँ पे ऑप्शन डी छियानवे। Libre office में अधिकतम फॉन्ट साइज छियानवे नंबर तक हो सकता है, ऑप्शन डी हमारा। तो चलते हैं बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन। क्वेश्चन फोर्टीन में Libre office C A L C में for cell format dialog box open करने के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? जब हम Libre Office C A L C में सेल फॉर्मेट जो डायलॉग बॉक्स होता है उसको जब हम ओपन करते हैं तो शॉर्टकट कौन सी की यूज कर सकते हैं जिससे हमारा ये ओपन हो सकता है डायलॉग बॉक्स। तो यहाँ पे हमारा आंसर नंबर है B control plus one. Control plus one जो की प्रेस करेंगे तो हमारा cell format dialog box open हो जाएगा। ये शॉर्टकट की है। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं आगे। हमारा क्वेश्चन है fifteen number. Question number fifteen में Libre office राइटर में टेम्पलेट के लिए फाइल एक्सटेंशन है कि जब Libre office राइटर जो कि टेम्पलेट के लिए फाइल एक्सटेंशन कौन सा है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर है हमारा C dot O T T dot O double T. ये Libre office राइटर के टेम्पलेट के फाइल एक्सटेंशन है। हमारा आंसर सी है। तो चलते हैं इसी के साथ में आगे। हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सिक्सटीन।
क्वेश्चन 16 में स्लाइड्स को व्यवस्थित या सॉर्ट करने के लिए आप निम्न में से किस का उपयोग कर सकते हैं। जब आपको स्लाइड है या उसको सुव्यवस्थित करते हैं या सॉर्ट करते हैं, सीरियल वाइज करते हैं, तो हम कौन सी की का यूज करते हैं? तो इसमें आंसर है दोनों। इसमें स्लाइड पेन जो कि ए और स्लाइड सॉर्टर व्यू दोनों ही कर सकते हैं, ए और बी। हमारा जो आंसर सी है, ए और बी दोनों को यूज कर सकते हैं। और चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है 17। क्वेश्चन 17 में Libre Office राइटर में डिफ़ॉल्ट फाइल एक्सटेंशन क्या है, कि डिफ़ॉल्ट फाइल एक्सटेंशन, और ये Libre Office राइटर की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे हमारे पास आंसर है A dot O D T. Answer A dot O D T Libre Office Writer में डिफ़ॉल्ट फाइल एक्सटेंशन है। और बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है 18। क्वेश्चन यहाँ पे हमारे पास जो फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला जो क्या परिणाम देगा, तो ये जो फॉर्मूला है ये परिणाम देगा, तो हमारे पास ऑप्शन नंबर सी है, ये हेलो फ्रेंड्स का फॉर्मूला है। ये जो फॉर्मूला है ये option number C hello friends का फॉर्मूला है। तो चलिए इसी के साथ में अगले क्वेश्चन की ओर बात कर लेते हैं। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है 19। क्वेश्चन 19 में फॉर्मूला जो कि आगे आपको दिया गया है, इस फॉर्मूले का परिणाम क्या होगा? इस फॉर्मूले का परिणाम होगा तो ये होगा हेलो वर्ल्ड। ये हेलो वर्ल्ड ऑप्शन नंबर हमारा सी है। और चलते हैं बात कर लेते हैं। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है 20। क्वेश्चन 20 में स्लाइड ट्रांजैक्शन वे प्रभाव होते हैं। स्लाइड ट्रांजैक्शन वे प्रभाव होते हैं, तो यहाँ पे हमारा आंसर है ऑप्शन बी, जब स्लाइड किसी प्रस्तुति में बदलती है तो वे स्लाइड ट्रांजिशन के प्रभाव कहलाती है। जब स्लाइड किसी प्रस्तुति में बदलती है, ऑप्शन नंबर बी है हमारा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फर्स्ट। और क्वेश्चन ट्वेंटी फर्स्ट में स्लाइड ट्रांजिशन को हटाने के लिए निम्न में से लागू होता है। तो हमें क्या करना है, जब स्लाइड ट्रांजैक्शन को हटाना होता है तो नन ट्रांजिशन होगा। जब हम स्लाइड को हटाते हैं स्लाइड ट्रांजिशन को तो नन ट्रांजिशन हो जाएगा, ऑप्शन बी है हमारा। और चलते हैं बात कर लेते हैं। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी टू। क्वेश्चन ट्वेंटी टू में Libre Office C A L C में अधिकतम कितने रो और कॉलम होते हैं? तो आपसे यहाँ पे पूछा है, एक तो रो कितनी होती है और कॉलम कितनी होती है, यानी कितनी पंक्तियाँ और कितने कॉलम हो सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा आंसर है जो कि आंसर नंबर ए है, आंसर नंबर ए है। और चलते हैं इसी के साथ में अगले क्वेश्चन की ओर, तो बात कर लेते हैं आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी थ्री। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री में एक स्लाइड डैश एक स्लाइड है जिसे अन्य स्लाइड के लिए शुरुआती बिंदु के रूप में उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पे एक स्लाइड डैश एक स्लाइड है जो जिसे अन्य स्लाइड के लिए शुरुआती बिंदु के रूप में उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पे हमारा आंसर है जो कि आंसर नंबर सी, ये मास्टर स्लाइड, मास्टर स्लाइड एक स्लाइड मास्टर स्लाइड एक स्लाइड जिसे अन्य स्लाइड से, जो कि ये आंसर मास्टर स्लाइड है। और अगले क्वेश्चन की ओर, तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फोर। क्वेश्चन ट्वेंटी फोर में Libre Office C L C में स्प्रेडशीट के लिए डिफ़ॉल्ट फाइल एक्सटेंशन कौन सा होता है? तो आपसे पूछा जा रहा है कि जो स्प्रेडशीट होती है Libre Office में स्प्रेडशीट और उसकी डिफ़ॉल्ट फाइल एक्सटेंशन होती है, तो ये हमारा आंसर है option A dot O D T है, ऑप्शन नंबर ए सही है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जो इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, तो लाइक शेयर करते रहें और नेक्स्ट जो
और चलते हैं बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो आगे क्वेश्चन नंबर है पच्चीस। क्वेश्चन पच्चीस में Libre Office C A L C में एक फॉर्मूला हमेशा किस से शुरू होता है? तो आपसे पूछा जा रहा है कि जो Libre Office है उसमें सी ए एल सी में जो फॉर्मूला है वो हमेशा किससे स्टार्ट होता है, या हम कह सकते हैं फॉर्मूले के शुरू में कौन सा साइन होता है। तो यहाँ पे हमारा आंसर है ऑप्शन डी। ऑप्शन डी जो इक्वल का साइन है वो Libre Office C A L C में फॉर्मूले के स्टार्टिंग में होता है, तो ऑप्शन नंबर डी है। तो दोस्तों इसी के साथ में धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, लाइक शेयर करते रहें और नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तब तक के लिए धन्यवाद।